राम राम। भारत में चुनाव कुछ उसी तरह होते हैं जैसे पर्व। एक आता है, दूसरा जाता है, या कहें कि जैसे ही एक जाता है, दूसरा चला आता है। तो अभी गुजरात और हिमाचल प्रदेश के साथ दिल्ली के नगर निगम के चुनाव पूरे हुए। गुणा गणित लगा कि भारतीय जनता पार्टी ने गुजरात में प्रचंड जीत हासिल कर ली। हिमाचल में कांग्रेस किसी तरह जीत गई, लेकिन सरकार तो बन ही गई। और एमसीडी में नगर निगम ने, में आम आदमी पार्टी ने कमाल किया। अब फिर से है कि अगला वर्ष फिर से चुनावों का है, कई राज्यों के चुनाव होने हैं। चर्चा खूब जमकर हो रही है मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ की। कर्नाटक भी साथ में है। उससे पहले आपको ध्यान में होगा कि गुजरात, हिमाचल के पहले पाँच राज्य थे। उत्तर प्रदेश के चुनाव हुए थे, उत्तराखंड के चुनाव हुए थे, गोवा के चुनाव हुए थे, पंजाब के चुनाव हुए थे, मणिपुर के चुनाव हुए थे। तो चुनाव ही चुनाव होते रहते। वैसे तो हमेशा चुनाव से राजनीतिक दलों की ताकत घटी या बढ़ी ये बताई जाती है, लेकिन अभी नरेंद्र मोदी के सत्ता में आने के बाद छोटे से बड़ा चुनाव सीधे सीधे प्रतिष्ठा से जुड़ जाता है। उत्तर भारत में प्रतिष्ठा होती थी, अब दक्षिण भारत में भी प्रतिष्ठा होती। कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी के आने से पहले से है और अब फिर से सत्ता में है। अभी बी एस येदियुरप्पा जो बड़े नेता थे और एक समय में तो कर्नाटक जनता पार्टी उन्होंने बना लिया था 2013 में, कहे हम बनाएँगे अब सरकार, हालाँकि लौट कर आना पड़ा। दरअसल वहाँ भी ये हाल है कि दो पार्टियाँ तो बड़ी हैं, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी, उसके अलावा जेडीएस जो देवीगौड़ा जी की पार्टी है, इसके अलावा कोई पार्टी वहाँ बहुत सरवाइव नहीं कर पाती। अब सवाल ये कि क्या इस बार कर्नाटक विधानसभा में एक एक्स फैक्टर आने जा रहा है? बेल्लारी ब्रदर्स आपको याद है क्या? वैसे तो बेल्लारी ब्रदर्स में कह रहा हूँ तो बेल्लारी तो जगह का नाम है, हैं तो वो रेड्डी ब्रदर्स, लेकिन वो रेड्डी ब्रदर्स BellariBrothers के ही नाम से जाने जाते थे। वो तीनों भाई जो एक समय में भारतीय जनता पार्टी की दिग्गज नेता सुषमा स्वराज जी के साथ दिखते थे, एक समय में जिनके लिए कहा जाता था कि भारतीय जनता पार्टी का चुनाव प्रबंधन वही करते हैं, जो खदान माफिया के तौर पर जाने जाते रहे। हालाँकि रेड्डी ब्रदर्स कहते हैं कि हम तो अच्छे से करते हैं। अब रेड्डी ब्रदर्स के लिए मुसीबत हो गई है। उसमें जो एक रेड्डी हैं जो सबसे ज्यादा ताकतवर माने जा रहे थे, जी जनार्दन रेड्डी, गली जनार्दन रेड्डी, जी जनार्दन रेड्डी अब पूरी तरह से बाहर हैं, आउट हैं भारतीय जनता पार्टी से। अब उन्होंने कहा कि हम नई पार्टी बनाएँगे। उन्होंने कहा कि 2018 में हमें भरोसा दिया गया था और उनके ऊपर माइनिंग के कई केसेस चल रहे हैं। सीबीआई ने उनके खिलाफ मामला दर्ज कर रखा है। बीच में कहा गया कि अब तो उनकी शक्ति कम हो गई, संपदा भी कम हो गई, लेकिन अभी 2016 में जब उन्होंने अपनी पुत्री की शादी में 500 करोड़ रुपए करीब करीब खर्च किए, ऐसा बताया गया रिपोर्ट्स में, तो कहा गया कि नहीं नहीं, पैसे जमकर हैं। क्या ये पैसे और जनार्दन रेड्डी की नई पार्टी भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किल खड़ी करेगी? पहले से ही भारतीय जनता पार्टी येदियुरप्पा को मुख्यमंत्री पद से हटा चुकी है और कहा गया कि लिंगायत वोटर कहीं नाराज ना हो जाए। फिर बसवराज बोम्मई आए और बसवराज बोम्मई ने अभी तक तो स्थितियाँ संभाल कर रखी हुई हैं, बीच बीच में कई ऐसी मुश्किलें होती दिखती हैं। अब येदियुरप्पा को संसदीय दल में डाल दिया, पार्लियामेंट्री बोर्ड का मेंबर बना दिया, सम्मान दे दिया, लेकिन क्या येदियुरप्पा जैसे नेता को संसदीय समिति और मुख्यमंत्री में से कोई एक चुनना हो तो क्या चुनते? हालाँकि ये भारतीय जनता पार्टी ने राजनीति के लिहाज से अच्छा किया, भविष्य की राजनीति के लिहाज से। क्यों? क्योंकि येदियुरप्पा की जो उम्र हो गई थी उनके ऊपर आरोप थे और रेड्डी के ऊपर भी बहुत से आरोप हैं, जनार्दन रेड्डी के ऊपर। भारतीय जनता पार्टी ने जनार्दन रेड्डी के दो भाइयों करुणाकरण रेड्डी और राजशेखर रेड्डी, इनको अपने साथ रखा है। ये दोनों भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं। इसके अलावा जनार्दन रेड्डी का सबसे मजबूत व्यक्ति, सबसे एक तरह से कहें कि सामर्थ्यवान चेहरा बी श्रीरामुलु, जिनकी गाय की पूजा करते हुए तस्वीरें खूब वायरल हुई थी, वो बी श्रीरामुलु जो एक समय में उप मुख्यमंत्री पद के दावेदार भी थे, वो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर के तौर पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार में। अब अमित शाह रेड्डी के मुताबिक अमित शाह ने भरोसा दिया था बी श्रीरामुलु के जरिए कि हम जल्दी ही जनार्दन रेड्डी को शामिल करेंगे, कोई न कोई पद देंगे, लेकिन पद नहीं दिया। अब सवाल ये कि क्या जो नई पार्टी बन रही है कल्याण राज्य प्रगति पक्ष, ये जो केआरपीपी जो जनार्दन रेड्डी की पार्टी है, क्या इसमें उनके दोनों भाई जाएँगे? हालाँकि कहा जा रहा है कि बसवराज बोम्मई ने बात कर ली है, अब वो नहीं जाएँगे, बी श्रीरामुलु भी नहीं जाने वाले हैं। अभी बोम्मई इसीलिए दिल्ली आए हैं, कर्नाटक विधानसभा चुनाव पर चर्चा है और जनार्दन रेड्डी की पार्टी बड़ी चीज है। अब क्या ऐसा तो नहीं होगा 2013 में जैसे कर्नाटक जनता पार्टी बनी थी येदियुरप्पा की, तो कई जगहों पर जहाँ पर जिसको हम कहते हैं ना कि जो आ, एक जो Karnataka Kalyan area, Kittur area, old Mysuru area, जहाँ जहाँ ऐसे लिंगायत समुदाय ज्यादा था वहाँ पर कांग्रेस पार्टी को लाभ मिल गया था, येदियुरप्पा लड़े थे। तो क्या इस बार भी गडग है, बल्लारी है, विजयनगर है, रायचूर है, कोप्पल है, इन जगहों पर जो रेड्डी ब्रदर्स का प्रभाव है वो होगा?
सबसे बड़ा सवाल यही है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी बहुत चिंतित इसलिए नहीं दिख रही है कि दो भाई और एक सबसे विश्वस्त व्यक्ति वो अभी भारतीय जनता पार्टी के साथ है। अगर ये तीनों जनार्दन रेड्डी के साथ जाते हैं तो निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ी मुश्किल होगी। वैसे भी वहां की राजनीति इतनी मुफीद नहीं है भारतीय जनता पार्टी के लिए कि अकेले वो बहुत बहुमत से सरकार बना पाते हो। इसलिए जो चुनाव आने वाला है अगले वर्ष, उसमें ये जो नया डेवलपमेंट हुआ है ये बहुत महत्वपूर्ण होगा। हालांकि जिसको कहते हैं ना कि प्रोएक्टिव रोल में बीजेपी रहती है, तो बसवराज बोम्मई दिल्ली आ चुके हैं, अमित शाह से भेंट कर रहे हैं, अपनी जो वहां स्थिति है वो बता रहे हैं। इसकी क्या बेहतर एक कहे कि किस तरीके से इससे निकल सकते हैं, वो इस मुश्किल से निकलने का रास्ता भी खोजने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन निश्चित तौर पर एक नया, एक कहें कि जिसको कहें कि ट्विस्ट आ गया है, जो भाजपा से जिनको टिकट नहीं मिलेगा उनके लिए एक नई पार्टी आ गई। करीब 30 विधानसभा सीटें हैं जहां जनार्दन रेड्डी अपनी पार्टी के टिकट पर प्रत्याशियों को खड़ा कर सकते हैं। देखिए, चुनाव तो यही है और बाकी वहां इतिहास जो रहा है उसमें किसी नई पार्टी को वहां की जनता बहुत जगह देती नहीं है, कुछ सीटों को छोड़ दें। और कई लोग तो ये भी कह रहे हैं कि अगर इस तरह से जाएंगे तो क्या खुद भी जनार्दन रेड्डी अपनी पार्टी, अपनी सीट जीत पाएंगे क्या? और जो दोनों उनके भाई हैं और बी श्रीरामुलु, वो क्या भाजपा छोड़कर जाएंगे? सारा दारोमदार इसी पर टिका है। बहुत बहुत धन्यवाद।